So hey guys I am Siddharth and welcome back to my channel So last video में हमने outline draw करा था जिसकी setting हमने complete नहीं करा था तो इस video में हम लोग drawing को आगे proceed करने वाले हैं and face and hairs की drawing करने वाले हैं तो video बहुत ज्यादा useful होने वाला है तो video कहीं भी skip मत करेगा तो जली से start करते हैं आज की video So let's get started So guys सबसे पहले हम लोग hairs को draw कर लेंगे तो यह hairs draw करने के लिए मैं general charcoal pencil का use कर रहा हूँ and इसको blend करने के लिए water color brush use करेंगे So guys जब भी आप charcoal work करते हो तो आपको water color brushes use करना होगा instead of using soft brush क्योंकि charcoal pencil soft brush से अच्छे से blend नहीं हो पाती है लेकिन वह ही अगर थोड़ा hard brush use करते हम लोग तो वो easily blend हो जाती है So यहां मैं hairs completely charcoal से draw करने वाला हूँ क्योंकि autop evolving ह 언제?」 आपको यां मैं प्यापँ क्योंकि आप्weं से अच्वाँ यहां मैं रhernे क्या मैं शपो बीक रजाम dumping है in यह हएं मैं प्चिए heck subsid करते है आपको रहा मैं पात्तों जाने मैं लेको जान जास chatting करता है तो गैस यहां चारकोल से हमने पूरे हेर्स को ड्रॉ कर लिया है तो अब थोड़े हाइलाइट्स दिखाने के लिए हम लोग मोनो एरिजर का यूज़ करेंगे अब थोड़े हाइलाइट्स दिखाने के लिए है झाल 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 तो हम लोग थोड़ा डार्क कर लेंगे तो हम लोग थोड़ा इसको डार्क कर लेते हैं झाल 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 तो यहां हमारी हैर्स वह काफी सही लग रही है और पूरी जो हैर्स है वह हमने जैनरल चार्कूल पैंसिल से ड्रो कर रहा हैं तो अब हम लोग जल्दी से फेस को सेट कर लेते हैं तो गाइस हमें जहां रिफरेंस पीक में थोड़े थोड़े डार्क पार्ट दीख रहे हैं तो उसको हम लोग फाले ड्रो करना सेट करने स्टार्ट करेंगे प्रो करेंगे तो यहां पर ब्लेंड करने के लिए मैं टीसू पेपर यूज़ कर रहा हूं और आप पेपर स्टांप यूज़ कर सकते हो तो पेपर स्टांप नॉर्मली छोटा इस्पेस को ब्लेंड करने के लिए होता है और मुझे थोड़ा ब्लेंड करना है तो मैं टीसू पेपर यूज़ करता हूं तो आगे ड्रॉइंग में जहां भी मुझे छोटा इस्पेस थोड़ा ब्लेंड करना है तो वहां मैं पेपर स्टांप यूज़ करूँगा झाल झाल तो गाईस यह हमारी setting की first layer थी तो इसके बाद हम लोग layer by layer graphite pencil यूज़ करते जाएंगे जब तक कि हमारी जो face है वो hairs से match ना करें और face काफी light लग रही है तो वीडियो कहीं भी skip मत करना guys क्योंकि अगर आप skip कर दोगे तो फिर आगे आपको समझने में थोड़ा problem हो सकता है खासकर अगर आप एक beginner हो तो आपको skip नहीं करनी चाहिए so guys यहां में soft brush यूज़ कर रहा हूं और थोड़ी सी face में dark look लाने की खोसिस कर रहा हूं क्योंकि आप hairs देख सकते हो काफी dark है तो उसके compare हमें थोड़ा सा face जोए वो थोड़ा dark दिखाना होगा क्योंकि आप देख सकते हैं और रहा हूं and guys यहां पर हम लोग soft को draw करने के लिए हम लोग same gentle charcoal pencil को use कर रहे हैं and इसके बाद same हम लोग watercolor brush से इसको blend करेंगे क्योंकि आप देख सकते हैं so guys हमारी face जोए वो काफी सही लग रही है और setting जो है clothes की वो भी बन का ready हो चुकी है तो अब हम लोग थोड़े background में काम करेंगे ताकि face जोए वो काफी light लग रही है तो हम लोग थोड़ा background को dark दिखा देंगे तो face जोए वो काफी सही लगीगी करेंगे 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 सो गाइज हमने यहां बैक्ग्राउंट ट्रो कर लिया है तो आप कमेंट्स पर जरूर बताना कि आपको इस केज कैसी लगी और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर हमारे चैनल पर नहीं होतो तो मिलता हू आपसे नेक्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच पर वाचिंग